हेलो सिविल इंजीनियर्स, मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूं reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज का जो सेशन होने जा रहा है वो Suspension Bridge के ऊपर होने जा रहा है। बहुत सी जगह पर इसको cable suspension bridge भी बोला जाता है और बहुत सी जगह पर सिर्फ Suspension Bridge भी बोला जाता है। दोस्तों आप लोगों ने ब्रिजेस बहुत तरीके के देखे होंगे, जैसे कि माइनर bridge है, मेजर bridge है, आपका फुट ओवर bridge है। तो इसी में एक bridge निकल के आता है जैसे कि cable suspension bridge, और इसको Suspension Bridge भी बोला जाता है। आज के सेशन में हम देखेंगे कि इसके क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं और इसको किस तरीके से कंस्ट्रक्ट किया जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने reinforce की ऐप डाउनलोड नहीं की है तो आप reinforce की एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और उसमें बहुत सारे अच्छे कंटेंट हैं जिससे कि आप अपनी स्किल को इन्हेंस कर सकते हैं। दोस्तों देर ना कीजिए, एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए और अपनी स्किल्स को इन्हेंस कीजिए। दोस्तों मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, अगर आप हाईवे का और bridge का एस्टिमेशन सीखना चाहते हैं तो हमारा एक 10 तारीख को बैच स्टार्ट हो रहा है जो कि लाइव रहने वाला है। और अगर दोस्तों आप लोगों को हमारे साथ लाइव कोर्स में पार्ट लेना है, bridge एस्टिमेशन और हाईवे एस्टिमेशन आपको सीखना है, तो आप हमारे दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं और इंक्वायरी कर सकते हैं, क्योंकि हमारा एक 10 तारीख से बैच स्टार्ट हो रहा है। तो दोस्तों बात करते हैं Suspension Bridge की। दोस्तों जब भी हमें Suspension Bridge बनाना होता है तो इसके लिए हमें अलग से स्टील स्ट्रक्चर्स का सहारा लेना पड़ता है। जैसे कि अगर हम बात करें कि जैसे कि हमारे माइनर bridge होते हैं, मेजर bridge होते हैं, तो ये क्या है, एक सिटी से दूसरी सिटी को कनेक्ट करने के लिए बनते हैं। या फिर अगर मैं कलवर्ट की बात करूं, या फिर ओवर पासेस बन रहे हैं या फिर अंडर पासेस बन रहे हैं, तो ये एक रोड पर कंस्ट्रक्शन किया गया है। तो दोस्तों ये जितने भी ब्रिजेस होते हैं ये सारे आपके रोड पर कंस्ट्रक्ट किए गए होते हैं। अगर हमें रिवर में अगर कोई bridge बनाना है तो उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग होता है। जैसे कि अगर मेरे को रिवर में अगर कोई bridge बनाना है तो आपके दो अलग-अलग चीज़ों से bridge बन सकते हैं। जैसे कि अगर मैं नॉर्मल एक bridge बनाना चाहता हूं तो वो कंक्रीट से भी बन सकता है और आपका cable suspension के थ्रू भी बन सकता है। तो आज हम बात करेंगे सिर्फ cable suspension bridge की। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोगों ने जैसे कि देखा ही होगा कि जब भी cable suspension bridge की बात आती है तो आपने ज़्यादातर जितने भी cable suspension bridge देखे हैं वो आपने रिवर के ऊपर ही देखे होंगे, क्योंकि रिवर को क्रॉस करने के लिए हमारे ये Suspension Bridge बनाए जाते हैं। अब दोस्तों इनमें जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं वो क्या-क्या होते हैं। सबसे पहला आता है दोस्तों टावर, फिर आता है दोस्तों केबल, फिर आता है दोस्तों आपका हैंगर और सस्पेंडर, फिर आता है दोस्तों आपका एंकर, फिर दोस्तों लास्ट आता है आपका bridge डेक, जिसको हम डेक स्लैब भी बोलते हैं बहुत सी जगह पर। तो दोस्तों बात करते हैं टावर से। जैसे कि आप लोगों ने देखा ही होगा, जब भी हमें कोई रिवर में कंस्ट्रक्शन करना होता है, रिवर में अगर कोई bridge बनाना होता है, तो हमें वहां पर क्या है आपका पाइल फाउंडेशन का यूज करना पड़ता है, जिससे कि आपका एक जो पियर होता है वो वहां पर कास्ट किया जाता है। अगर मैं cable suspension bridge की बात करूं तो वहां पर क्या है आपका पियर कंस्ट्रक्ट नहीं करते हैं, वहां पर आपके दो टावर को कंस्ट्रक्ट करना पड़ता है। अगर दोस्तों मैं बात करूं जैसे कि हमारा कोई रिवर होती है, उसमें से हमारी बोट भी जा रही है, शिप भी जा रही है और बहुत बड़ी-बड़ी शिप्स भी जा रही है, जिससे कि कंटेनर वगैरह लोड होके जाते हैं, तो वहां पर जो हमारा bridge का कंस्ट्रक्शन है वो कंक्रीट से नहीं हो सकता है, क्योंकि जो पियर होते हैं वो आपके थोड़े थोड़े डिस्टेंस में लगते हैं, जिससे कि क्या होगा कि अगर हम उसको रिवर में ऐसे कास्ट कर देते हैं तो रिवर का जो वाटर का फ्लो है वो भी बिगड़ सकता है और जितनी भी वहाँ से बोट्स निकलती हैं या फिर शिप्स निकल सकती हैं उनको भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। बट अगर मैं यहाँ पर cable suspension bridge का निर्माण करता हूँ तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, इसका जो टावर्स का जो डिस्टेंस होता है वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा होता है। अगर मैं किसी cable suspension bridge की बात करूं तो वहाँ की जो टावर्स की जो लंबाई होती है वो आपकी एक एक किलोमीटर तक भी जा सकती है, दो दो ढाई ढाई किलोमीटर तक की भी जा सकती है। इस वजह से रिवर का ज़्यादा पोर्शन ना घेर पाए और उसके नीचे से जो भी उसका बोट है या फिर कोई शिप है वो इजीली निकल जाए। अगर दोस्तों मैं इसकी फाउंडेशन की बात करूं तो फाउंडेशन भी इसकी अलग अलग तरीके की होती है, जैसे कि पाइल फाउंडेशन हुआ, आपका कोफर डैम वाला फाउंडेशन हुआ और एक आपका केसिंग फाउंडेशन हुआ। तो इन तीनों में से कोई भी एक फाउंडेशन चूज करके हम वो टावर बना सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं केबल की। केबल एक सबसे ज़्यादा हार्ड मटेरियल होता है जब भी कोई हम cable suspension bridge की बात करते हैं। तो दोस्तों अगर मुझे एक कर्व मोशन में एक आपका Suspension Bridge बनाना है तो वहाँ पर क्या होगा कि हमें इस तरीके से केबल को वहाँ तक दोनों टावर्स तक पहुंचाना होगा। अगर मैं दोस्तों बात करता हूं, एक bridge है गोल्डन गेट bridge, उसमें जो दोस्तों केबल का यूज़ किया गया है उसमें कम से कम सत्ताईस हज़ार वायर्स का यूज़ किया गया है उस केबल को बनाने के लिए। तो आप समझ ही सकते हैं कि वो कितना लोड बियर कर सकती है। कर्व मोशन में हमारी केबल डलने के बाद इस पे आता है दोस्तों हैंगिंग केबल लटकाने की बारी। अब हैंगिंग केबल लटकाते हैं इसी के सहारे से जो हमारी मेन केबल इस कर्व मोशन में लटकी हुई है। फिर आता है दोस्तों जो हमारी हैंगिंग केबल एक साथ में लटकी हुई है, इसके नीचे हम डेक स्लैब लगाएंगे। तो हम डायरेक्ट क्या है कंक्रीट की कास्टिंग नहीं कर सकते, तो इसके नीचे भी हम क्या करते हैं स्टील स्ट्रक्चर का ही यूज करते हैं और डेक स्लैब को बनाते हैं। इसके ऊपर हम दोस्तों कंक्रीट कर सकते हैं, क्योंकि जितनी भी हमारी अटैचमेंट होती है, जैसे कि हमारे केबल टू केबल कनेक्ट होती है या फिर कोई भी एंकर टू एंकर कनेक्ट होता है, तो वो एक ही स्ट्रक्चर का होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि केबल पे हमने कंक्रीट को टिका दिया है। अगर हमने गलती से इस चीज़ को कर भी दिया है तो ये बहुत ही जल्दी फेल हो जाएगा। तो हमारे जो कनेक्शंस होते हैं वो हमारे स्टील टू स्टील ही रहनी चाहिए, मतलब कि steel structure to steel structure ही होने चाहिए। तो केबल के थ्रू भी हमारा क्या होगा, पूरा डेक स्लैब को कवर किया जाएगा और उसके ऊपर ही कॉन्क्रीटिंग का सहारा लेके वो रोड बनाया जाएगा। अब बात आती है दोस्तों जो हमने दो टावर क्रिएट किए थे, अब उसमें दोस्तों अंदर की तरफ टेंशन फोर्स लग सकती है। तो हमें क्या करना होगा, जो टावर होगा हमें दोनों तरफ केबल्स को अटैच करना होगा। जैसे कि इस केबल, इस टावर से इस टावर तक की जो दूरी थी हमने इस शेप में केबल्स को कनेक्ट कर दिया था, तो हमें इस टावर से इस डायरेक्शन में, हमारे लेफ्ट डायरेक्शन में भी केबल्स को कनेक्ट करना पड़ेगा ताकि एक टावर पे दोनों तरफ से टेंशन क्रिएट हो सके। अब दोस्तों एंकर में इन केबल्स को बांधने के बाद एक बहुत बड़ी मेजर प्रॉब्लम आती है एक्सपेंशन जॉइंट्स को लेके, क्योंकि जितने भी हमारा वेदर कंडीशन होता है इसमें हमारा जो कॉन्क्रीट होता है या फिर स्टील स्ट्रक्चर होता है वो एक्सपेंड होता है और खुलता भी है। जैसे गर्मियों के मौसम में क्या है ना, लोहा एक्सपेंड भी होता है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, आपने अगर नहीं पढ़ा है तो वहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि गोल्डन गेट bridge है तो वहाँ पर फिंगर सस्पेंशन एक्सपेंशन जॉइंट का यूज़ किया गया है। दोस्तों इसमें क्या होता है कि जैसे हमारा फिंगर के बीच में गैप रहता है तो ऐसे ही इसी तरीके से वहाँ पर भी ऐसे गैप रहता है। जब जब कोई गाड़ी गुजरती है या फिर कोई एक्सपेंशन होता है तो वो इस तरीके से आपस में आगे पीछे एक्सपेंड हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है दोस्तों, जितनी भी वाइब्रेशंस होती है वो उस एक्सपेंशन जॉइंट में कवर हो जाती है, कंट्रोल हो जाती है, जिससे कि आपके bridge में या फिर स्लैब में क्रैक्स नहीं प्रोवाइड होते हैं। आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे reinforce के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.